Hello friends, welcome to video number six of our full complete HTML tutorial और HTML course। तो इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं इमेज टैग के बारे में। टोटल इमेज टैग कैसे इंपोर्ट करते हैं, कैसे एक इमेज टैग को हम लोग वेबसाइट पे दिखा सकते हैं और कैसे उसका हाइट, विड्थ यानी साइज को मैनेज कर सकते हैं और वो कैसे उसका सिंटैक्स होता है, सारा हम लोग इस वाले वीडियो में अभी इम्प्लीमेंट करके देखने वाले हैं। और हम लोग उसमें भी एंकर टैग की तरह ही एक तो नेट से हम लोग इमेज को यूज़ करेंगे डायरेक्टली और एक रिलेटिव यानी कि हम लोग डाउनलोड किया हुआ इमेज को वेबसाइट पे शो कराएंगे। तो दोनों को अभी शो कराते हैं। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारा लेक्चर नंबर सिक्स का फोल्डर बन चुका है और इसको ओपन करके यहाँ पे राइट क्लिक करके ओपन विथ कोड और यहाँ पे आके हम लोग index dot H T M L पहले बना लेते हैं। ये हमारा बन गया फाइल, ठीक है। अब क्या करेंगे तो यहाँ पे सिंपल सा बेसिक सा स्ट्रक्चर लिखेंगे, एच टी एम एल बन गया, फिर हमारा हो गया हेड, ये हमारा हो गया हेड एंड हेड के अंदर हो गया टाइटल, टाइटल में हो गया क्या हमारा लेक्चर नंबर सिक्स एंड उसके बाद हमारा हो गया बॉडी। और बॉडी में अब हम लोग क्या करेंगे, इमेज शो कराएंगे। पहले कमेंट कर देते हैं image display in H T M L, ये हमारा हो गया कमेंट। पिछले वाले लेक्चर में हम लोग देख लिए थे कि कमेंट कैसे होता है, ठीक है। तो अब स्टार्ट क्या करेंगे हम लोग, क्योंकि एक इमेज हम लोग को सबसे पहले ज़रूरत है, तो एक इमेज हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं। लाइक हम लोग coding I M S G image, coding image हम लोग डाउनलोड करते हैं सबसे पहले। तो ये हमारा इमेज हो गया सपोज से, इसको हम लोग डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने तो आता ही होगा क्रोम से आपको। यहाँ पे आके इमेज पे राइट क्लिक करना है, सेव इमेज एज, और सेव इमेज एज करने के बाद यहाँ पे जहाँ भी है डाउनलोड कर लेना है। और हमारा हो गया है डाउनलोड, वो डाउनलोड वाले अथी में इसको उठाएंगे यहाँ से और इसको डाल देंगे ये वाला फोल्डर में, ठीक है। अब ये Vs Code में आपको दिखने लगा होगा इमेज। अब क्या करेंगे, एक इमेज शो करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग इसको यहाँ से ओपन कर लेते हैं लाइव प्रीव्यू को। अब क्या करेंगे, I M G, I M G, ठीक है। यहाँ पे I am जी लिखने के बाद पूरा आ जाता है, मैं, मैं पूरा बता दे रहा हूँ कैसे होता है। I M G S R C यानी सोर्स, सोर्स कहाँ से होगा उसका, या तो नेट से लाइए आप, यहाँ जहाँ से भी लाइए, लिंक उसका डालिए, या रिलेटिव में है तो उसका पाथ डालिए। तो ये हो गया एस आर सी के अंदर। एंड उसके बाद एक आता है एट्रीब्यूट अल्ट। और अल्ट का क्या यूज है तुरंत अभी दिखाता हूँ मैं आपको। अब जैसे मैंने इमेज एस आर सी के अंदर ये डाला, सबसे पहले यहाँ पे एक फोल्डर है रिलेटिव में, तो रिलेटिव में हम लोग डालते हैं सबसे पहले डाउनलोड। यहाँ पे देखिए Vs Code का फंक्शनैलिटी काम कर रहा है, ये सजेस्ट कर रहा है कि एक इमेज है आपको इस नाम से यहाँ पे, लेकिन हमको वैसे नहीं करना, हमको नाम देखें, एक्सटेंशन तो ज़रूर से लगाना है, बिना एक्सटेंशन का शो होगा नहीं। तो एक्सटेंशन क्या है, यहाँ पे आपको दिखा भी रहा है जे पी ई जी, तो हम लोग लिखेंगे जे पी ई जी। और यहाँ पे क्या हुआ, ये शो हो चुका है, यहाँ पे शो हो चुका है। अब अल्ट का हम लोग क्या यूज है, इसमें तो पता चल नहीं पाएगा, तो हम लोग अब अल्ट का यूज करते हैं। अल्ट का क्या यूज़ है ये हम लोग देखते हैं। अब उसके लिए हम लोग सबसे पहले चलेंगे नेट पे और कोई इमेज का लिंक उठाएंगे। तो चलिए सपोज इसका आ गया, यहाँ से करेंगे कॉपी इमेज एड्रेस और यहाँ पे फिर से I M G बनाएंगे, एस आर सी के अंदर इमेज का पाथ सेट करेंगे एंड then उसके बाद हम लोग अल्ट में क्या करेंगे, कोडिंग फोटो, कोडिंग फोटो आ गया। ये हो गया हमारा इमेज और इमेज हो गया। अब इसको क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे सबसे पहले विथ दे देते हैं, विथ इसको दे देते हैं थ्री हंड्रेड पी एक्स, ठीक है। साइज हम लोग दे दिए इसका विथ। अब क्या करेंगे हम लोग, अल्ट का यूज क्या होता है ये जान लेते हैं थोड़ा सा। अल्ट का यूज इसलिए होता है क्योंकि सपोज किसी कारण ये इमेज लोड नहीं हो पाया, ठीक है, तो यहाँ पे ये इमेज तो दिखेगा नहीं, तो यहाँ पे तो कोई फ़र्क पड़ता नहीं। बट अगर हम लोग वेबसाइट की बात करें, कोई रनिंग वेबसाइट है जहाँ पे यूजर्स आ रहे हैं, तो वहाँ पे क्या होगा, एक एस आर सी में इमेज है और वो इमेज किसी कारण सर्वर से लोड नहीं हो पाया, तो वहाँ पे क्या दिखा देगा, ये अल्ट वाला रन कर जाएगा। यानी अगर ये इमेज नहीं हुआ लोड तो यहाँ पे कोडिंग दिखेगा। जैसे हम लोग यहाँ पे इसको ऑफ कर दिए या गलत लिख दिए तो क्या हुआ, यहाँ पे कोडिंग आ रहा है, आ रहा है ना कोडिंग। इसका मतलब हमें एक आइडिया हो जा रहा है कि हाँ यहाँ पे कोडिंग से रिलेटेड फोटो होगा, कोडिंग से रिलेटेड इमेज हो सकता है। तो ऐसे ही ये अल्ट का यूज यही होता है कि यहाँ पे थोड़ा बताने के लिए कि जब इमेज किसी कारण लोड नहीं हो पाया तो वहाँ पे आपको लिख के बता देगा कि ये क्या चीज़ है। तो इमेज के बारे में ये जान लिया। अब इसका कुछ एट्रीब्यूट जानते हैं हम लोग, एट्रीब्यूट्स ऑफ image tag. चलिए ये हो गया। अब एट्रीब्यूट जानने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसी इमेज को कॉपी करेंगे पाथ को और यहाँ पेस्ट। और हम लोग इसको क्या, हम लोग इसको किस लिए करते हैं, ये तो थोड़ा बड़ा ही लिंक है इसका, तो इसी को हम लोग सेम करते हैं कॉपी और सेम यहाँ पे करेंगे पेस्ट। चलिए ये आ गया हमारा। अब इसमें हम लोग एट्रीब्यूट का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो एक एट्रीब्यूट तो हम लोगों ने अभी देखा अल्ट का, जहाँ पे हम लोग को जब भी किसी कारण से नहीं लोड हो पाएगा इमेज तो ये रन होगा। और भी हम लोग इसका एट्रीब्यूट देखते हैं, जैसे कि एक साइज का एट्रीब्यूट हुआ जिसमें क्या था, विथ। विथ क्या होता है, ये हॉरिजेंटली विथ बताता है। जैसे कि हम लोग अभी सपोज से ट्वेंटी पी एक्स किए तो ये एकदम से छोटा हो गया। क्यों एकदम से छोटा क्यों होगा, क्योंकि अगर कोई आप एक यूज करते हो या तो विथ या तो हाइट, तब वो अपने अनुसार से रेशियो मेंटेन करता है। अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, हाइट, और हाइट में हम लोग तीन सौ पी एक्स दे दिए। तो ये क्या हुआ, हाइट इसका तो तीन सौ पी एक्स हो गया, बट विथ इसका ट्वेंटी पी एक्स ही है। अब हम लोग विथ जैसे ही इसको टू ट्वेंटी करेंगे तो ये और बड़ा हो जाएगा, यानी हाइट और विथ को कंट्रोल करने के लिए ये होता है, ठीक है। और, और भी एट्रीब्यूट है, जैसे कि एक स्टाइल एट्रीब्यूट होता है। स्टाइल एट्रीब्यूट के बारे में डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे जब थोड़ा सा सी एस एस अप्लाई करने लगेंगे हम लोग, ठीक है। अब स्टाइल में जैसे पूरा सी एस एस ही हम लोग लगा सकते हैं वैसे तो, जैसे हम लोग लिखेंगे बैकग्राउंड कलर, बैकग्राउंड कलर हम लोग रेड करते हैं, तो इसके पीछे में रेड हो चुका है बट यहाँ पे दिख नहीं रहा है क्योंकि ये इमेज पूरा कवर किया हुआ है। इसको और भी हम लोग कुछ लगा सकते हैं, जैसे एक होता है बॉर्डर रेडियस, बॉर्डर रेडियस हम लोग दे देंगे थर्टी पी एक्स। ये देखिए इसका जो बॉर्डर था वो तीस पी एक्स मूव हो चुका है, यानी क्योंकि राउंड हो चुका है। अब हम लोग यहाँ पे इसको अगर फिफ्टी परसेंट कर दें तो ये देखिए पूरा सर्कल हो जाएगा ये, है ना। तो बहुत सारे इस तरह से हम लोग फंक्शनैलिटी करेंगे जब एक सिंपल सा वेबसाइट बनाएंगे। तो ये इमेज के बारे में पूरा डिटेल हो गया, इतना ही इमेज चाहिए और कुछ कुछ चाहिए होगा तो हम लोग सी एस एस में पढ़ लेंगे सारा। तो इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। इसमें हम लोग इमेज के रिलेटेड सारा चीज़ हम लोगों ने पढ़ लिया। अब हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो में audio tag, video tag, iframe tag सारा ये सब पढ़ेंगे हम लोग कि वो सब क्या होता है, कैसे यूज होता है उसका। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, और प्लेलिस्ट को जल्दी से शेयर कर दीजिए आप अपने दोस्तों के साथ।